हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं सूरज पाइप फैब्रिकेटर। में आज आप लोगों को बताऊंगा कि lateral branch me paid kaise लगेगा। तो दोस्तों इसको हम बोलते हैं रेनफोर्स, इसको फुल स्लीव paid बोलते हैं, जिसे रेनफोर्स paid, इसको फुल स्लीव बोला जाता है। ड्राइंग में लिखा रहता है रेनफोर्स paid, ओके। इसको full sleeve paid बोलते हैं। बहुत भाई लोग इसको फुल paid भी बोल देता है, तो मुश्किल नहीं है, ठीक है, फुल paid भी बोलिए। तो दोस्तों ये हो गया 180 डिग्री में ऊपर से लगेगा एक paid, एक नीचे से 180 डिग्री में लगेगा और बीच में एक एम एम का गैप रहेगा, दिया जाएगा। और मान लीजिए कि अगर paid काटना है 180 डिग्री में तो एक पाइप में एक ही paid निकलता है, बहुत भाई लोग को भी मालूम है। तो उसका काटने का क्या फार्मूला है वो भी मैं एंड में मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो आप लोग क्या है कि मेरा पूरा वीडियो देखिएगा तो आप लोग को समझ में आएगा। तो ये paid देखिए, आप लोग एक को क्या करना है, एक टेम्पलेट बनाना है कोई कड़क चीज़ से, जो भी जो भी चीज़ से एक टेम्पलेट, जैसे कि कूट गत्ता ऐसा हो गया। तो ये देखिए बड़ा branch में कटिंग हुआ था, तो ये छोटा branch में अभी जैसे कि लगा है तो गैप आया है, तो उसको मुश्किल नहीं है, इसको मास्किंग टेप हम साट देंगे। ये देखने से भी समझ में आ जाएगा कि कैसे करना है, ठीक है। ये नहीं है कि मैं कैसे कर रहा हूँ, आपको दिमाग लगाना है। इसमें फैब्रिकेटर हैं तो दिमाग ज़्यादा लगाना पड़ेगा, ठीक है। मैं इशारा कर रहा हूँ आप लोगों को बस, और कुछ नहीं, इशारा, ठीक है। तो आप लोग मास्किंग टेप साट के इसको कटिंग कर दीजिएगा। वेल्डिंग पूरा दिखना चाहिए, एक एम एम वेल्डिंग दिखना चाहिए, बिंदास, डरिएगा नहीं, ठीक है। और जो पॉइंट जो मैं आप लोगों को बताया, ये वाला जो पॉइंट है, इस पर ज़्यादातर ध्यान देना है आप लोगों को, ठीक है। इस पर आप लोगों को ध्यान देना है, ये पॉइंट पे ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है। काटने के बाद ये जो काटने के बाद जो मार्किंग है, ये जो मार्किंग है, इस पे आप लोगों को ज़्यादा ध्यान देना है, मार्किंग कर देना है टेम्पलेट में, क्योंकि डायगोनल आउट ना हो, समझ रहे हैं आप लोग। और ये गुड्डू भाई हैं फैब्रिकेटर। गुड्डू भाई थोड़ा मेरे दर्शकों को एक बार हाय बोल दीजिए, थोड़ा बोल दीजिए मुस्कुरा के। हाँ, ये गुड्डू फैब्रिकेटर थे। और ये देखिए कि ये paid लग रहा है, ये paid कटिंग हो रहा है इसमें से, पाइप में से। तो 180 डिग्री में कभी भी पाइप कटिंग होता है तो एक पाइप में एक ही paid निकलता है, समझ रहे हैं आप लोग। देखिए एक ही paid निकल रहा है ऊपर से, क्योंकि इसको थिकनेस प्लस किए हैं तो थोड़ा उसका बढ़ेगा, थिकनेस जो प्लस होगा। तो अभी जो टेम्पलेट पे पहले ध्यान देते हैं कि जो टेम्पलेट में हम जो मार्किंग किए थे उसको क्या करना है कि उसको मार्किंग मैच करना है, उसको मार्किंग कर लीजिएगा कि डायगोनल ना आउट हो। यही चीज़ है मेन, यही फार्मूला है बस, और कुछ नहीं है। डायगोनल पे ध्यान देना है। देखिए डायगोनल आप जो मार्किंग छोटा-छोटा किए थे उसको थोड़ा मिला दीजिए अंदर तक, दोनों चारों साइड, एक साइड हो गया, एक साइड इधर से मिला देंगे इधर से। तो जब चारों साइड से जब मार्किंग जब मिल जाएगा तो समझिए कि डायगोनल अभी सही है। जो paid में हम जब मार्किंग करेंगे तो हमको दिक्कत तकलीफ़ नहीं होगा। बाद में paid लगाएंगे तो हमारा जो paid का होल है कहीं इधर उधर ना हो जाए, समझ रहे हैं आप लोग।
कि नहीं समझ रहे हैं? ठीक है, तो ये paid का आप लोग क्या करना है, चार सेंटर लाइन निकालना है, एक सेंटर लाइन, दो सेंटर लाइन, ठीक है। paid का ये सबसे ज़रूरी है सेंटर मैच करना। देखिए ये जो, ये देखिए ये पूरा मैच करके आप लोगों को पेंसिल से मार्किंग कर लीजिएगा, अंदर अंदर paid के अंदर अंदर, बाहर नहीं, एकदम जीरो जीरो, एक एम एम भी आउट नहीं कीजिएगा, ठीक है। इसको सेंटर पंच मार के इसको कटिंग कर लीजिएगा, अंदर से ग्राइंडिंग से आपको क्या करना है, सेंटर पंच को उड़ा दीजिएगा, बस ज़्यादा नहीं। उसके बाद उड़ाने के बाद paid को घुमाकर उसको क्या करना है, भेबल मारना है। समझिए आप लोगों को, paid को अंदर से मिला के ऊपर से भेबल मारिएगा। जो आगे की तरफ जो branch का है उसका थोड़ा डिग्री ज़्यादा करना है, बाकी सबका कम ही करना है, क्योंकि वेल्डिंग भरने में थोड़ा ज़्यादा समय लगेगा इसके लिए। अब ये paid में पट्टी कट रहा है दस एम एम का, एक paid में दस एम एम, एक ऊपर वाला paid में दस एम एम, यानी कि नीचे ऊपर का जो paid लगेगा तो बीस एम एम का पट्टी डलाएगा इसमें, कि वेल्डिंग हो तो पाइप में टच ना करें, ठीक है। उसके बाद रेडी होने के बाद इसको डाल दीजिएगा चैन ब्लॉक या चैन पुलर से इसको टाइट कर दीजिएगा कि paid में कहीं गैप ना आ जाए, ओके। उसके बाद इसको देखिए कैसे कितना अच्छा दिख रहा है, देखिए बिना फार्मूला का एक एम एम वेल्डिंग से पूरा दिखना चाहिए। दो एम एम भी दिखेगा तो मुश्किल नहीं है, तीन एम एम भी देखेगा तो मुश्किल नहीं है, क्योंकि वो वेल्डिंग भरा जाएगा, लेकिन वेल्डिंग पर नहीं चढ़ना चाहिए, ठीक है। तो ये ऐसा नहीं है कि क्वालिटी जॉब नहीं है, साइपम का ये जॉब है। देखिए होल मारा हुआ इधर से पचास और इधर से तीस डिग्री में जो ड्राइंग में दिया हुआ है, ठीक है, उतना पे होल मारना है। तो जब बड़ा paid का जब टेम्पलेट आप लोग बना दिए तो छोटा paid का तो कुछ है ही नहीं, सर ने काटिए, एक बना दीजिए टेम्पलेट और डायगोनल का मार्किंग कीजिए, कटिंग कीजिए। अभी पाइप मान लीजिए कि paid काटना है, वो मैं फार्मूला आप लोग को बताऊंगा कि एक पाइप में अगर paid काटना है तो मान लीजिए सबसे पहले पाइप को जितना लेंथ है उसको एक पाइप कटिंग कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद ये दस इंची के पाइप है तो दो सौ तिहत्तर ओडी हो गया, प्लस थिकनेस इंटू टू, ठीक है, थिकनेस प्लस थिकनेस भी कर सकते हैं, थिकनेस इंटू थिकनेस जो टू कर ले कर सकते हैं, सॉरी, समझ में आ रहा है आप लोग को। तो इसको जब हम कैलकुलेट करेंगे, पहले इसको लिख लेता हूँ, दो सौ तिहत्तर हो गया प्लस थिकनेस कितना, बारह एम एम, जो पाइप में हम कटिंग कर रहे हैं वो बारह एम एम का थिकनेस है, तो बारह इंटू टू हो गया। जो पाइप में paid काट रहे हैं उसी का थिकनेस चाहिए, जिसमें लगाना है उसका थिकनेस नहीं चाहिए, ये भी ध्यान दीजिए। बारह थिकनेस हो गया इंटू टू, क्योंकि ऊपर नीचे का थिकनेस चाहिए, ठीक है। जब इसको हम कैलकुलेट करेंगे दो सौ तिहत्तर प्लस बारह इंटू टू तो नौ, सॉरी दो सौ संतानवे, टू नाइन्टी सेवन आ रहा है।
टू नाइन्टी सेवन ओडी हो गया। अब इसको three point one four two से जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो सी एफ निकलेगा। ये सी एफ निकालने का फॉर्मूला है, ये आप लोगों को मुंह में याद होना चाहिए। O D into three point one four two C F निकालने का, ठीक है। जब इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो नौ सौ तैंतीस आएगा, पैड का बाहर बाहर पूरा सी एफ। समझ रहे हैं आप लोग कि नहीं समझ रहे हैं? ठीक है। अब नौ सौ तैंतीस में भागा टू कर दीजिएगा तो एक सौ अस्सी डिग्री बराबर आएगा, क्योंकि तीन सौ साठ हो गया ना नौ सौ तैंतीस, इसमें भागा जब दो करेंगे तो एक सौ अस्सी डिग्री का आएगा। जब हम कैलकुलेट करेंगे तो नौ सौ तैंतीस में जब भाग देंगे तो कितना आया था, चार सौ छियासठ। वो भी पैड का बाहर बाहर मार्किंग करना है, अंदर से अगर करना है तो थिकनेस प्लस नहीं करना है, ठीक है, बाहर से करना है। अभी भी आप लोग डाउट है <laughs> ये पैड स्क्रैप हो गया, एक एक पैड काम का हो गया, ठीक है। डाउट नहीं रखिए, समझिए, ठीक है। मैं इशारा कर रहा हूँ आप लोगों को, बस समझ समझना है। अगर थिकनेस प्लस नहीं करेंगे, ठीक है, इसी का सी एफ लेकर अगर कटिंग करेंगे तो क्या होगा, पैड ऊपर हो जाएगा, ये ऊपर ही ऊपर रह जाएगा, क्योंकि जब पैड ऊपर रह जाएगा ना, इसके लिए थिकनेस प्लस होता है कि हमारा एक सौ अस्सी डिग्री के सेंटर में तक आ जाए, ये मार्किंग तक, समझिए, ठीक है। तो इसके लिए पैड का ये बाहर बाहर आप मार्किंग कीजिएगा। तो मान लीजिए कि आया था मेरा कितना, चार सौ छियासठ, उसमें प्लस आप क्या कीजिएगा, पाँच एम एम या छः एम एम। इसको हमको क्यों प्लस करना है कि कटिंग ग्राइंडिंग में वो जाता है, क्योंकि हमको गैप कितना देना है बेवल मारने के बाद, उसमें एक एम एम से दो एम एम, ज़्यादा नहीं, ठीक है, चार एम एम नहीं। जो मेरा जो साइपम का जॉब है वो चार एम एम नहीं चाहिए, उसको डेढ़ मिली चाहिए साइपम को। तो मान लीजिए पाइप हो गया, इसका लेंथ कटिंग कर लिए, एक सेंटर निकाल लीजिएगा। थिकनेस जो है उसका थिकनेस ओडी जो मैं बताया आप लोगों को, OD plus thickness into two करके जो आया चार सौ छियासठ प्लस पाँच, वो करके इधर मार्किंग कर लीजिएगा एक सेंटर निकालने के बाद, क्योंकि एक पाइप में एक ही पैड निकलेगा, ठीक है। जैसे ये कटिंग हुआ है एक ही निकलेगा, ठीक है, एक स्क्रैप हो जाएगा, एक ही पैड निकलेगा, एक ऊपर वाला, फिर एक नीचे वाला जो लगाना है वो फिर सेम प्रोसीजर दूसरा पैड काटेंगे तो नीचे से लगेगा। तो एक सौ अस्सी का एक, एक कटिंग करके डालना पड़ेगा एक पाइप में, फिर एक एक सौ अस्सी डिग्री का नीचे से डालना पड़ेगा। तो मान लीजिए डिग्री में मैं रह गया, भाई लोग का कमेंट आता है डिग्री में अगर काटना है तो सेम वही है, दो सौ तिहत्तर प्लस बारह into two, O D plus thickness into two, same calculate करेंगे दो सौ संतानवे आएगा, उसमें into three point one four two कर दीजिएगा, सी एफ निकल जाएगा नौ सौ तैंतीस, नौ सौ तैंतीस निकला था, ठीक है। इसमें भागा आपको क्या करना है, तीन सौ साठ में दे देना है, क्योंकि पैड का बाहर बाहर जो है तीन सौ साठ हो गया ना पूरा राउंड, तो क्या है कि हमारा एक डिग्री का मान निकल जाएगा टू पॉइंट फिफ्टी नाइन, एक डिग्री का मान हमारा निकल गया। ये एक डिग्री का मान मैं हिंदी में लिख देता हूँ, ठीक है, बट मैं बोल रहा हूँ तो अभी आप लोग समझ ही जाएंगे। तो 2.59 एक डिग्री का मान निकल गया। इंटू जब 180 डिग्री से हम जब कैलकुलेट करेंगे तो हमारा सेम है, चार सौ छियासठ पॉइंट फाइव आ गया। नौ सौ तैंतीस में भागा टू भी कीजिएगा तो चार सौ छियासठ ही आएगा। तो वहाँ पर खाली आपको डिग्री चेंज करना है। एक डिग्री का मान आया कितना डिग्री का, तो देखिए प्लस पाँच कर लीजिएगा, चार सौ छियासठ प्लस पॉइंट फाइव, पाँच एम एम प्लस इसके लिए करते हैं कि कटिंग ग्राइंडिंग में जाता है। तो आप बस डिग्री चेंज करना है, ये नहीं कि हमको 120 डिग्री में काटना है तो हमको कैसा क्या फार्मूला है, सेम यही है। यहाँ पे एक सौ, एक सौ अस्सी लिखा हूँ ना, एक सौ बीस डाल दीजिए, सिंपल सा है। कोई भी चीज़ होल का मार्किंग करना है, कुछ भी करना है तो ये 360 जो है ना मान एक डिग्री का मान से ही होता है। अभी मान लीजिए छोटा पैड में अगर देखिए मार्किंग, ये, ये ज़रूरी है मैच करना। अब मेरे वीडियो तक अभी तक यहाँ रुके हैं तो और मैं थोड़ा बता दूँ आप लोगों को, ये जो मार्किंग है हाफ ओडी जो आगे लिया जाता है, पैड का सेंटर यहीं आएगा। जब मार्किंग कीजिएगा ना, इसके बाद ब्लेड से ये जितना दिख रहा है ना, ये बिल्डिंग घिसा हुआ है, ठीक है। उसके बाद टेम्पलेट, ये मार्किंग आप लोग भूलना नहीं है, नहीं तो डायगोनल आउट हो जाएगा, ठीक है। पैड में जब होल मारने जाएंगे तो आपको मालूम कैसे चलेगा, ये मार्किंग मैच होना चाहिए चारों साइड। पहले पाइप में सेंटर निकालिएगा, पहले से निकला रहता है। उसके बाद पैड में क्या है कि चार सेंटर आप लोग को निकालना है। ये तो देखकर आप लोग समझ ही जाएंगे। चार सेंटर निकलने के बाद क्या इसको अच्छा से चिपकाइएगा, सटाइएगा, उसके बाद मार्किंग कर लीजिएगा। देखिए मार्किंग हो गया, समझ रहे हैं। मार्किंग करने के बाद इसको क्या है कि सेंटर पंच मार दीजिएगा। अंदर अंदर कटिंग है ना तो जीरो जीरो काटना पड़ेगा, ज़्यादा बड़ा नहीं। सेंटर पंच आधा कट कीजिएगा, आधा छोड़ दीजिएगा, बाकी ग्राइंडर से मिला दीजिएगा, एकदम परफेक्ट आएगा। ये मेरा फिटर है, पट्टी काट रहे हैं, ठीक है दोस्तों। तो मैं अभी तो मालूम नहीं कि मेरा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा होगा। उम्मीद करता हूँ कि मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा ही लगा होगा। तो लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों लोगों को शेयर कीजिएगा। और मैं वर्कशॉप में हूँ, अभी ये चीज़ मैं भूल गया, देखिए पट्टी काटा हुआ है, एकदम पूरा अच्छा से कट कीजिएगा, एक एम एम, डेढ़ एम एम, दो मिली पकड़ के काटिएगा कि पट्टी चला जाए। वेबल वेबल ओके है। तो अभी क्या है कि मैं अभी देखिए वर्कशॉप में हूँ, तो मैं वीडियो अपलोड करते रहूँगा एक से एक, क्योंकि एक वीडियो में बताया था कि lateral branch का formula वो डालना है, तो टाइम नहीं मिलता है भाई लोग, इसके लिए सॉरी। वो भी मैं बहुत जल्द अपलोड करूँगा। तो मेरे चैनल पे आप लोग नए हैं तो मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। इसके लिए कीजिएगा कि मैं वीडियो अपलोड करूँगा तो आप लोग बस तुरंत नोटिफिकेशन जाएगा। ओके, thank you भाई लोग।